नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. पेट की चर्बी सब लोग दूर करना चाहते हैं। हमने yog namaskar पर ही कई एपिसोड्स पेट की चर्बी पर बना दिए हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे दर्शक पूछते हैं, आचार्य जी और कुछ भी बताइए पेट की चर्बी कम करने के लिए, एब्स बनाने हैं हमें। वंदनीय गुरुदेव स्वामी भारत भूषण जी कहते हैं कि अगर आपको एब्स बनाने हैं तो आप ऐब करना छोड़ दीजिए, जितने भी ऐब हैं उनको छोड़ दीजिए, सात्विक आहार लीजिए, नियमित रूप से योग साधना करिए और नियमित रूप से करिए नौका गति का अभ्यास। नौका गति यानी नौका आसन तो अलग है, नौका गति का यदि आप अभ्यास करते हैं तो आपका एब्डोमिनल Fat रिड्यूस होता है। इसको अच्छे से समझ लीजिए। पर अगर आपकी रीढ़ में समस्या है या कमर में दर्द रहते हैं, सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, तो आप इसका अभ्यास नहीं करेंगे, बाकी सभी लोग इसका अभ्यास कर सकते हैं। इस प्रकार से सीधे बैठेंगे और हाथों को फोल्ड कर लेंगे, जैसे हम नाव चलाने के लिए चप्पू चलाते हैं वैसे। और इस स्थिति में आकर के अपने पूरे शरीर को आगे ले जाना, जैसे आप चप्पू चलाते हैं बिल्कुल वैसे ही। Exhale and back, exhale, inhale. In fact आप इसे नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ करेंगे तो आप देखेंगे कि आप स्वतः ही इसके जो ब्रेथ है उसमें आ जाएगा, यानी आप कॉन्शियसली ना करके जो नॉर्मल ब्रीदिंग है उसके साथ करें तो अपने आप आपको पता लग जाएगा कहाँ एक्सहेल हो रहा है, कहाँ इनहेल हो रहा है। ऐसा आप कम से कम दस बार का एक राउंड, तीन राउंड कीजिए। दस बार के बाद शरीर को ढीला छोड़ दीजिए, प्रयत्न शैथिल्यम, और फिर दूसरा राउंड आरंभ कर दीजिए। इसका आप नियमित अभ्यास करेंगे तो आप देखेंगे आपके पेट की चर्बी गायब होने लगेगी। लेकिन जाने से पहले हमारे कुछ भारत योग के उपाय ज़रूर लेते जाएं। अगर आपकी पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं तो एक उपाय रामबाण की तरह कार्य करता है, वो ये है कि कम से कम चौदह से सोलह घंटे आप फास्टिंग रखिए। यानी कि अगर आप शाम को पाँच बजे लास्ट मील ले रहे हैं तो अगले दिन नौ बजे लीजिए अगर आप स्वस्थ हैं, वरना आप लास्ट मील सात बजे ले लीजिए और सात बजे के बाद कुछ मत खाइए। सात बजे के बाद आप जो भी कुछ खाते हैं वो Fat में कन्वर्ट होता है और वो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। सात बजे लास्ट मील लीजिए, पानी खूब पीजिए, अपने आप को हाइड्रेटेड रखिए, फिजिकली एक्टिव रहिए, हमारा कार्यक्रम देखते रहिए।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.